Hello Friends, Swagat hai aapka mere channel Priti's corner में। Aaj hum banayege coconut water ice cube. Coconut water हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसमें vitamin C, anti fungal and anti bacterial properties होती है। ये हमारी स्किन के pigmentations, darkspots, suntan, sunburn, wrinkles, ageing, high pigmentation, melasma, freckles को दूर कर स्किन को यंग एंड ग्लोइंग और स्पॉटलेस बनाती है। तो चलिए शुरू करते हैं, बनाते हैं कोकोनट वाटर आइस क्यूब। इसके लिए मैंने एक नारियल लिया है और इसका पानी हमने निकाल लिया है। इसके बाद हम नारियल पानी को एक बार स्ट्रेनर से छान लेंगे। और यदि अभी तक आपने मेरा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। हमने इसे छान लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच रोज़ वाटर डालेंगे। आप किसी भी ब्रांड का रोज़ वाटर यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ ही हम मिलाएंगे एक टीस्पून शहद। यदि आपकी स्किन को शहद सूट नहीं करता तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसी के साथ आप इसमें एक टीस्पून एलोवेरा जेल भी मिला सकते हैं। मैंने सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लिया है। अब हम इसे आइस क्यूब ट्रे में ट्रांसफ़र करेंगे। मैंने सिलिकॉन का आइस क्यूब ट्रे लिया है, आप नॉर्मल भी ले सकते हैं। मैंने मिक्सचर को आइस क्यूब ट्रे में फिल कर लिया है। अब इसको चार से पाँच घंटे फ्रीज़र में रख देंगे सेट होने के लिए। चार से पाँच घंटे हो गए हैं और ये सेट हो गए हैं। अब हम इसको यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम इसको निकालेंगे और ये देखिए, जितना यूज़ करना है उतना हम निकाल लेंगे और फिर से हम इसको फ्रीज़र में ही रख देंगे। और इसके बाद हम एक कॉटन का कपड़ा या हैंकी लेंगे और उसमें आइस क्यूब्स को रख कर अपनी स्किन पर इस तरह से रब करेंगे। आप इसको फेस पर कर सकते हैं, मैं हाथों पर करके दिखा रही हूँ। और इसको लगाने से हमारी स्किन बिल्कुल स्मूथ, शाइनी और मॉइस्चराइज लगेगी और इससे हमारी स्किन की सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएगी। तो महंगे प्रोडक्ट्स लेने से अच्छा है आप इसको घर में बना के यूज़ करें। तो यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को LIKE एंड SHARE करें। Thanks for watching my channel. Take care and bye bye.